तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे बोकारो वोमेन वर्सेस रांची वोमेन के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, यह मुकाबला जीएल के लिए मुझे काफ़ी बेहतर लगा, इसलिए मैं इस मैच को वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आईपीएल पे हमारा फोकस था, मुझे नहीं लग रहा था कि मैं ये मैच कवर करूँगा, लेकिन जैसे ही मैंने देखा तो ऐसा लगा कि जीएल में आप लोग बेहतर रैंक ला सकते हो। बस आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देख लेना, क्योंकि फाइनल टीम की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बस सिंपल है, बस सभी लोगों का आठ से नौ प्लेयर सेम होने चाहिए, बस एक दो प्लेयर और कैप्टन वाइस पे इस मुकाबले को आप जीएल पे बेहतर रैंक ला सकते हो। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, कोई अपडेट आए तो मैं कहाँ अपडेट करता हूँ, हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको जुड़ना काफ़ी आवश्यक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक के जरिए जुड़ोगे, सही सटीक चैनल पे चले जाओगे। इनके अलावा चाहो तो आप सर्च भी कर सकते हो Domestic Playing11, यहाँ पर देख सकते हो चालीस पॉइंट वन के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेंगे, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना। इनसे अधिक सब्सक्राइबर वाले, कम सब्सक्राइबर वाले हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आते हैं, वो बिल्कुल फेक चैनल है। ओरिजिनल चैनल जो है आपके स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों हमारा जो मेन फोकस और बाकी लोगों का भी फोकस है वो आईपीएल पे है, तो यह मैच मुझे कवर नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर यदि मैं कवर कर रहा हूं तो आप लोग थोड़ा सा मेहनत करना, जीएल पे बेहतर नहीं आ सकता। अब देखो यहाँ पर देखा जाए बोकारो वुमेन की, यहाँ पर हम स्कोर कार्ड देखें, रितु कुमारी बॉलिंग भी करती है, बैटिंग भी करती है, ठीक है। यहाँ पर कोमल कुमारी ओपन आती है, जीत सिंह थोड़ा सा हार्ड हिटिंग खेलते हैं, महिला में हार्ड हिटिंग और क्या हो सकता है, गेंद प्रति रन खेली वो हार्ड हिटिंग ही माना जाएगा। इनके अलावा दुर्गा मुर्मू सबसे बेस्ट इनके प्लेयर है, बाएं हाथ की प्लेयर और फास्ट गेंदबाजी करती है, कैप्टन वाइस के लिए काफ़ी बढ़िया है। आज जो खेला गया था एक मुकाबला मैंने कवर किया था वुमेन का, वो बेहतर नहीं गया, इसलिए मैं सोच रहा था कि बस आईपीएल ही स्टार्ट करूं, लेकिन इस मुकाबले पे आप जीएल पे बेहतर नहीं ला सकते हो। रिनी बर्मन की बात किया, ये Dream11 का हिस्सा नहीं था, इसलिए इनका सिलेक्शन देखो काफ़ी कम है। चार ओवर की फुल गेंदबाजी करेगी, यहाँ पर बीस रन बल्ले से जड़ी, और वो भी गेंदबाजी सेक्शन पे है, तो गेंदें ज़्यादा भी लेगी तो वो इकोनॉमी रेट के आधार पे जो माइनस होता वो नहीं देगी, तो काफ़ी बढ़िया हो सकता है। इनके अलावा देखो पी तिवारी को आप पिक कर सकते हो। गेंदबाज देखो दोनों टीमों में काफ़ी बेहतर है, तो गेंदबाज ज़्यादा ज़्यादा पिक करना चाहिए। दुर्गा मुर्मू तो कैप्टन वाइस होना चाहिए। एस मंसूरी काफ़ी बढ़िया स्पिन गेंदबाजी करते हैं, इन्हें भी आप ट्राई कर सकते हो। रिनी बर्मन को तो ट्राई यहाँ पर कर रहा हूँ और आपको भी करना चाहिए। बल्लेबाजी सेक्शन में रितु कुमारी बढ़िया ऑप्शन है, रितु कुमारी को ट्राई करना है। ए परमर को ट्राई करने की कोई आवश्यकता मुझे नहीं लग रहा है। अब देखा जाए जिसकी टीम जो थोड़ी सी स्ट्रोंग नज़र आती है और जिनका लोगों को सारे लोग कैप्टन बना के रखें, क्यों उनको पिक नहीं करना चाहते। एक चीज़ देखो, उर्मिला कुमारी बल्लेबाजी सेक्शन पर उर्मिला कुमारी को लो, दो ओवर की गेंदबाजी करेगी, काफ़ी बढ़िया हो सकता है। ये पहले गेंदबाजी करे तो चार ओवर की भी गेंदबाजी कर सकती है, या फिर आप ओपनर को ले सकते हो। इनके अलावा एक किशोर की बात करें, तीन ओवर की पंद्रह रन, ये भी कैप्टन वाइस जीएल पे काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है, क्योंकि ये तीन से चार नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आ जाती है। पल्लवी कुमारी जीएल पे जरूर ट्राई करना, हो सकता है इनसे ज़्यादा ओवर कराई जाए तो विकेटें ले जा सकती है।
इनके अलावा पी सवाइयन की बात करें, ये कैप्टन हमारा होने वाला है। क्यों होने वाला? अब देखो तीन ओवर में नौ रन देके एक विकेट लिए, साथ में ये ओपन आती है तो क्यों ना इन्हें कैप्टन दिया जाए। डी प्रसाद का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर, इनका करियर रिकॉर्ड देखोगे, बाकी जो डोमेस्टिक मैच हुआ उस पर इन्होंने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया। यहाँ पर एक विकेट लिया है, इनसे पहले ये दो तीन विकेटें करके लेते हैं। इनके अलावा ये टिग्गा की बात किया, चार ओवर में दो मेडन के साथ तीन विकेटें, क्या गजब की गेंदबाजी की, इन्हें भी आप कैप्टन वाइस ट्राई कर सकते हो। अब देखो एन प्रसाद यहाँ पर तीन ओवर की गेंदबाजी, सॉरी हाँ तीन ओवर की गेंदबाजी की, तीन विकेटें भी लगे, लेकिन बल्लेबाजी थोड़ा सा नीचे आते हैं। अगर यदि यहाँ पर देखो उर्मिला से ज़्यादा गेंदबाजी कराई जाए तो हो सकता है निहारिका प्रसाद जो, जो है ज़्यादा गेंदबाजी ना करे, थोड़ी सी अगर यदि ये महंगा साबित होती है तो। तो देखो पी साई वाई एन को यहाँ पर पिक किया हूँ, इनके अलावा अनामिका कुमारी या फिर उर्मिला में से किसी एक को पिक करेंगे। तो ये है इनका स्कोर कार्ड। नहीं एन प्रसाद की बात किया, देखो काफ़ी नीचे बल्लेबाजी के लिए आ रही है, इस वजह से इनके अलावा गेंदबाजी जो है उतना खास नहीं है। करियर रिकॉर्ड देखोगे, लेकिन हालांकि इस मुकाबले में इन्होंने तीन विकेट लिया तो थोड़ा सा घातक साबित हो जाएगी। तो मैं क्या करूँगा, देखो फुल रिस्की टीम पे मैं उन्हें पिक भी नहीं करने वाला हूँ खुद जब मैं खेलूँगा। अगर यदि जिनके पास बजट है तो वो भी ऐसा कर सकता है। चलिए कैसा कर सकता है, कॉम्बिनेशन पे चलकर हम बात करते हैं। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन ट्राई करेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 पे कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। आईपीएल स्टार्ट हो रहा है, तरह तरह का टिप्स से रिलेटेड वीडियो आपको मिलेगा। इनके अलावा कल मैं लाइव भी आने वाला हूँ, तो उनका भी आप फ़ायदा मिल सकता है। तो इस वजह से हमारे चैनल को आपको बिल्कुल सब्सक्राइब करके रख लेना चाहिए। अब देखो यहाँ पर जो मैं टीम बना के रखा हूँ, पी राज एल मुर्मू, जिसकी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो उसका विकेट कीपर को हम नहीं पिक करेंगे, दूसरे को करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पर पी राज को, आर राज को पिक कर लो, कोई दिक्कत नहीं। विकेट कीपर दोनों के दोनों जो है घटिया विकेट कीपर है, जो रन आउट और स्टंपिंग का पॉइंट दे दे वो सबसे बेस्ट होगा। बल्ले तो दोनों को आता ही नहीं है, बल्लेबाजी करना आठ से नौ नंबर तक बल्लेबाजी ही नहीं आती है। इनके अलावा देखो रितु कुमारी गेंदबाजी भी करती है और बल्लेबाजी, इसलिए मैंने इनको पिक किया हूँ। इनके अलावा पी साई वायन को यहाँ पर पिक किया, कैप्टन वाज भी हो सकता है। इनके अलावा यहाँ पर एक कुमारी को पिक किया, अभी इनको मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। इनके अलावा यहाँ पर देखा है दुर्गा मुर्मू, निहारिका, एक किशोर को यहाँ पर पिक किया। अब गेंदबाजी सेक्शन में देखो आई केसरी को यहाँ पर पिक किया हूँ। इनके अलावा गेंदबाजी में देखोगे तो आर बर्मन को पिक किया हूँ, डी प्रसाद को, ए टिग्गा को यहाँ पर पिक किया हूँ। अब देखो गेंदबाजी में किनको किनको ट्राई कर सकते हो। पहली बात यहाँ पर एक यहाँ पर ऑप्शन आता है, अगर यदि आप चाहो तो उर्मिला कुमारी को पिक कर सकते हो। हो सकता है चार ओवर गेंदबाजी करे, गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है, फास्ट गेंदबाजी करती है, तो ऐसा टीम आप बना सकते हो। यहाँ पर कैप्टन वाइस अभी बाद में बात करेंगे ऐसा टीम, या फिर आपको लगता है कि उर्मिला कुमारी से दो ही ओवर कराया गया, हमें ओपनर पिक करना चाहिए, तो यहाँ पर अनामिका कुमारी को चाहो तो यहाँ पर पिक कर सकते हो, तो ऐसा कर सकते हो। तो ये ऑप्शन आपको खुद डिसाइड करना, ओपनर को पिक करना चाहोगे या फिर एक फास्ट गेंदबाज को। इनके अलावा अब यहाँ पर तो सॉल्यूशन हो गया, ऑलराउंडर पे भी कोई दिक्कत है, अब गेंदबाज पे आती है दिक्कत है।
दो यहाँ पर गेंदबाज जो यहाँ पर काफ़ी, देखो ये मंजी खेलेगी तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, इनका रिकॉर्ड फर्स्ट वीडियो में मैंने बताया काफ़ी बढ़िया है। इनके अलावा देखो पी तिवारी को चाहो तो पिक कर सकते हो, ये एक ऑप्शन बच रहा है। इनके अलावा एस मंसूरी स्पिन गेंदबाजी करते हैं, इनको आप चाहो तो पिक कर सकते हो। तो दो गेंदबाजी ऑप्शन पे आपको ट्राई कर सकते हो, पी तिवारी एस मंसूरी, इन दोनों को ट्राई करना चाहिए। इनके अलावा ए मंजी की बात किया, अगर खेलेगी तो ट्राई कर सकते हो, तो फिलहाल नहीं खेली तो कोई दिक्कत नहीं। बस बल्लेबाजी सेक्शन में ओपनर या फिर आप गेंदबाज दोनों में से किसी एक को आप पिक कर सकते हो। इनके अलावा जो दो मैंने बताया पी तिवारी और मंसूरी, जीएल पे जरूर ट्राई करना। अब कैप्टन वाइस की बात किया तो देखो कैप्टन वाइस कौन हमारा होने वाला है। कैप्टन वाइस बाकी लोगों का जो है बहुत सारे लोग का निहारिका प्रसाद होने वाला है, लेकिन मैं इनके ऊपर नहीं जाने वाला हूँ। हमारा कैप्टन वाइस जो होगा मैं यहाँ पर इन दोनों के ऊपर मैं कैप्टन वाइस जाने वाला हूँ, दुर्गा मुर्मू और साई वायन के ऊपर, इन्हीं दोनों के ऊपर मैं कैप्टन वाइस जाऊंगा। हमारा ये टीम होने वाला है। देखो इनका मैं फाइनल टीम नहीं दे पाऊंगा क्योंकि कल जिस टाइम पे मैच है उस टाइम पे मैं कहीं जा रहा हूँ, ट्रेन पे रहूँगा तो टावर की भी प्रॉब्लम आएगी और फाइनल टीम देने की कोई फ़ायदा भी नहीं, कहीं डाउट मुझे नहीं लग रहा है कि होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर बता दिया उर्मिला कुमारी को पिक करो या फिर ओपनर को पिक करो, बस वहाँ पर एक डाउट है। इनके अलावा गेंदबाजी पे दो गेंदबाज जिनका नाम मैंने बताया, पी तिवारी एस मंसूरी, इन दोनों को ट्राई कर सकते हो। इनके लिए बाकी जो है टीम कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी बेस्ट नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर आप ऐसा कर लो। चलो उर्मिला को यहाँ पर करके यहाँ कर देते हैं। कैप्टन वाइस के लिए यहाँ पर तीन ऑप्शन काफ़ी बढ़िया, निहारिका, पी साई वायन और यहाँ पर दुर्गा मुर्मू। तो हमारा कैप्टन वाइस जो यहाँ पर जाऊँगा, इन निहारिका को मैं यहाँ पर ड्रॉप भी कर सकता हूँ। देखो मैं रिस्की जीएल टीम में निहारिका को ड्रॉप भी करने वाला हूँ। निहारिका की जगह मैं क्या करूँगा, देखो यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूँ, जिन जो बड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। ऐसा मैं करके जा सकता हूँ, ऐसा मैं कर दूंगा। मैं फुल रिस्की टीम बनाया तो अगर यदि मुझे लगे तो यहाँ पर मैं जो बताया यहाँ पर पी तिवारी और यहाँ पर एस मंसूरी, इन दोनों को भी ट्राई कर सकता हूँ इनके जगह। तो ऐसा टीम मैं बना सकता हूँ। जब मैं निहारिका को कैप्टन वाइस नहीं दे रहा हूँ तो हो सकता है मैं ड्रॉप भी कर दूँ, लेकिन आप लोग स्मॉल लीग पर ड्रॉप नहीं करना। तो फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रख लो। इनके अलावा आपको जो लगे वो ज़रूर अपने खुद से डिसाइड करना, क्योंकि आईपीएल आ रहा है, वहाँ पर भी आपका लक काफ़ी ज़्यादा फायदा कर सकता है। हो सकता है आपका लक साथ दे तो करोड़पति आप बन जाओ। तो फिलहाल के लिए दोस्तों मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। अब अगला कोई मुकाबला मैं कवर करूंगा तो मिलूंगा, क्योंकि इनका फाइनल टीम देके कोई फ़ायदा है नहीं। आप लोग बेहतर तरीका से जीएल पर ट्राई करो, काफ़ी बढ़िया रैंक आ सकता है।